सर, क्या आपको लगता है कि एक मजबूत राष्ट्र बनाने के लिए एक मजबूत सेना होनी चाहिए?
देखिए, हमारे पास दस लाख सैनिक हैं। मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें कि एक देश को छोड़कर कोई भी इस देश पर बमबारी करने की नहीं सोचता। हाँ, आप ये समझ लीजिए। अभी हमारा झगड़ा उससे है जो पहले इस देश का हिस्सा था और अब हमारा पड़ोसी है। ठीक है, अब हम ये बदल नहीं सकते। इस पर हमारा खर्चा कितना है? एक छोटे से झगड़े के लिए हमारा निवेश कितना है? बहुत ज्यादा है। इस समय हम फ्रेंच डेसॉल्ट फाइटर्स खरीदने की सोच रहे हैं। हर एक की कीमत 600 करोड़ है। बूम, एक क्रैश और एक सेकंड में खत्म, ठीक है? मेरा मतलब हमारे पास सेना जरूर होनी चाहिए। दुनिया की चेतना अभी वैसी नहीं हुई है कि लोग बिना सुरक्षा के रह सकें। एक मजबूत सेना जरूरी है और ऐसा है भी, इसे कई तरीकों से विकसित करना होगा, ऐसा किया जाएगा। मैं एक कॉन्फ्रेंस में चर्चा कर रहा था और वो डिसॉल्ट की बात कर रहे थे। मैंने कहा, आप चाइनीज हवाई जहाज क्यों नहीं खरीदते? आप एक की जगह दस खरीद सकते हैं। वो बोले, नहीं नहीं सदगुरु, चाइनीज हवाई जहाज ऐसे नहीं हैं, डिसॉल्ट जबरदस्त हैं। हाँ, मैंने भी देखा है, मैं भी पायलट हूँ, मेरे पास लाइसेंस है, मुझे हवाई जहाज की जानकारी है। हाँ, डिसॉल्ट की तुलना चाइनीज हवाई जहाज से नहीं कर सकते, पर चाइनीज हवाई जहाज उड़कर बम गिरा सकते हैं और यही मायने रखता है, और कीमत दस गुना कम है। हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से युद्ध नहीं छेड़ने वाले। अगर हमारी कभी लड़ाई हुई तो वो हमारे पड़ोसी से होगी। अब ये 600 करोड़, मैं सरकार को सलाह देना चाहूंगा कि 100 हवाई जहाज खरीदने के बजाय पाकिस्तान में डीजल या कोयले के 100 पावर स्टेशन स्थापित करें। उन्हें फ्री में बिजली दीजिए या पैसे लीजिए। अगर आप कहेंगे तो हमारी कंपनियां ये कर लेंगी, और उन्हें यहां निवेश करने दीजिए। अगर वो यहां पैसे लगाते हैं तो वो यहां बम नहीं गिराएंगे। अगर आप अपना पैसा वहां लगाते हैं तो आप उन पर बम नहीं गिराएंगे। छोटी मोटी झड़पें होंगी, हम वाघा बॉर्डर पर छोटा मोटा झगड़ा कर सकते हैं।
Uh, you know,
हम एक दूसरे के साथ ऐसा करते रहते हैं, हमें ये पसंद है। आपने वाघा पर यह देखा है। देखिए महात्मा गांधी ने क्या कहा, ये देखिए। उन्होंने ये कहा है, ये अद्भुत है। वो ऐसे मनुष्य हैं, इसीलिए हमें उनका सम्मान करना चाहिए। वो सिर्फ नैतिकता नहीं सिखाते, उनका मन ऐसा है, ठीक है? तो वो एक मजबूत सेना की बात कर रहे हैं। मजबूत सेना बिल्कुल जरूरी है, पर दुश्मन से लड़ने की तैयारी की बजाय दुश्मन को मिटा देना सबसे अच्छा है। दुश्मन को खत्म करने से मेरा मतलब है आप दुश्मन को तभी खत्म कर सकते हैं जब आप दुश्मन ही खत्म कर दें। अगर आप चाइनीज फाइटर्स खरीदते हैं तो आपने एक बड़ा दुश्मन खत्म कर दिया, या आपका काल्पनिक दुश्मन, ठीक है? अगर चाइना नहीं तो पाकिस्तान। पाकिस्तान में पैसा निवेश कीजिए, दूसरा दुश्मन भी खत्म। और कौन आप पर बम गिराना चाहता है, मैं पूछ रहा हूं। कोई नहीं।
So you can focus on what you want to do.
तो आप अपने काम पर ध्यान दे सकते हैं। मैं जानता हूं कि मैं इसे थोड़ा सरल बता रहा हूं, पर बुनियादी बात यही है। देखिए, फिलहाल मैं इसे थोड़ा सरल बता रहा हूं, ये जटिल काम है, पर इसका हल निकाला जा सकता है। ये एक दिन में नहीं होगा, अगले 10-15 सालों में आप अपनी दुश्मनी को खत्म कर सकते हैं।